नमस्कार दूदर्शन खबराँ चाप सब्दा स्वागत मैं जतिंदर सिंग पहला पेशने चोण मियां खबराँ प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी पाल के विशवदे सब तो वड़े कोरोना टीका करन प्रोडाम दी वीडियो कॉन्फरेंस रही शुरुआत करनगे कोवीड टीका करन दे उद काटन समय सारे सूबयां ते किंदरशास्त प्रदेशां विच पहन दे तेन हजार छे टीका करन सेंट्रा नो वर्चुल मादेम राही जोड़े जावेगा पलके शुरु होन वाले कोरोना टीका करन अबे आन दे मदे नजर आज जिलंदर वेच सिवल सर्जन दफ्तर विखे एक मीडिया वर्क्शॉप करवाई गई करोना टो ठीक होन दीदर 96.95 पहुंची होन तक देश विच एक करोड एक लख बाट हजार तों ज्यादा मरीज करोना टो ठीक होए पार्ती फौज बलू आज आपना 73 मां सैना देवस मनाया गया पार्ती फौज दे मुखी जनरल एमेम नरवने ने कहाए के चीनी फौजिया नाल गल्वान काटी वेच संगर्ष दोरान शहीद होए वी पार्ती सैनका दा बलिदान अजाई नहीं जावेगा प्रदान मांतरी नरेंदर मुदीपल के देशते युवा उदमी स्टार्ट अपस नल गाल बात करनेगे प्रदान मांतरी प्रारंब स्टार्ट अप इंडिया अंतराष्ट्री सिखर समेलन नूबी वीडियो कॉन्फरेंस नाहीं संबोधन करनेगे लड़ी दे चोथे क्रिकेट टेस्ट मैच दोरान आस्ट्रेलिया ने टास जती के पहला बले बाजी कर देयां पहले देन दी खेड खत्म होन तक पांज खिडारियां पिछे 274 दोडाम बनाईयां केंद्री खेती कानून ते पहे रेड के दे हाल लई अंदोलनकारी किसान जते बंदियां आते सरकार विचाड़े नमी दिली दे विज्ञान पवन वेच नौ में गेड़ दी गलबात भी बेसिटा रही है अगले गेड़ दी गलबात उन्नी जनवरी लई तै होई है इस मीटिंग विच केंद्री खेती बड़ी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर रेलवे वन जते खुराक मंत्री प्यूश गोयल अते केंद्री वन जराज मंत्री सोंप्रकाश शामल सान मीटिंग दो बाद मीडिय अनल गलबात करते हैं नरेंदर सिंग तोमर ने कहा कि सरकार खुले मनल किसान अनल गलबात कर रही है उना कहा कि किसान अदिया चेंटा मादा हल गलबाद रही ही हो सकता या थे उननों उमीदे के अगले गेर दी गलबादे कुछ सार्थक नतीजे सा मने आणके केती मंतरी ने कहा कि इस समय कोरोना दावी खत्रा या ते किसान भी कडाके दी ठंड विच दिली दे बाड़ना दे बैठे ने उन असला देती के रेड़ के दे छेती हाल नहीं किसान जते बंदियानों एक गैर रास्मी ग्रूप बनाके प्रस्ताव त्यार करना चाहिए था जो इस सुत्ते विचार हो सके भी सरकार की ओर से दिया गया है लेकिए वो प्रस्ताव उन लोगों को मंजूर नहीं था इसके करना बारता चल रही है और हमारी कोसिस है कि बारता के माध्यम से रास्ता निकले और किसान अंदोलन समाप्त हो सुप्रीम कोर्ट ने अगले हुकमा तक नमे खेती कानूना दे अमल ते रोक लगा देती सी है ते किसाना अनल गलबात ले चार मेंबरी कमेटी दा गठन कीता सी जिस वल्लों दो महीने दे अंदर-अंदर रिपोर्ट पेश कीती जानी है इसे दुरान किसान जथे बंदिया सुप्रीम कोर्ट वल्लों थापी की कमेटी दे एक मेंबर पुपिंदर सिंग मानने बीचते वीरवार अपने आपने आपनो इस कमेटी दो वक कर ले आ सी जिकरियोगे के हजारां किसान वाक वाक चाली किसान जथे बंदियां दे बेनरा हेठ दिली नालाग दे टीकरी अंदोलन कर रहे ने किसान दा कहना है कि जद तक तिनों खेती कानून वापस नहीं ले जान दे उनना दा अंदोलन जारी रहेगा इन तिन खेती कानूना वेचे किसान उतपाद वपार अते वंज कानून दोहजार वी जरूरी वस्ता सोद कानून दोहजार वी यते किसान श कोविड नाइंटीन टीका करन दा ए देश व्यापी अब्यान देश दे हर कोने वेचे शुरू कीता जारे आए। सरकार ने कहाई के कोविड टीके दे पूरे चकर लई दो खुराकां अठाई दिना दे वकफे तो बाद दितिका जाने गयां। दोस्तां रिष्टेदारा ते सहयोगियां लई लाग दे खत्रे नू काट कीता जा सकदाए। कोविड प्रबावित व्यक्तिया नू इस दे लच्छन खत्म होन तों बाद 14 दिन तक टीका नहीं लगवोना चाहिदा क्योंके उना दे टीका करन वाली जगा ते जाननाल कोरोना वाइरस दे फैलन दा जो खम वद जान दाए। मंतराले ने कहाए कि पारत विच लगाया जा रहे हा टीका बाकी मुलकां विच विक्सित कीते गे टीके वांग उना ही प्रबाव शालिये। मंतराले टीका करन होवेगा जिनना विच सिवल हस्पितार जिलनदर अर्बन शीएच सी बस्ती गुजां आते सब्डविजनल हस्पितार नकोदर शामलने। इनना सेंटरां ते रिजिस्टर्ड लापात्रियां दा टीका करन कीता जावेगा उना अगे दस्या के सीरम इंस्टिटूट पूने वलों उपलाब दिकरवाएगी कोवी शील्ड वैक्सिन सब तो पहला फ्रंट लाइन वरक रहा आते हेल्थ वरक रहनों लगाई जावेग ते एक सेंटर ते सौ सौ लापात्रियां दा टीका करन होवेगा जिला टीका करन अफसर ने दस्या के जिलंदर जिले नो कोवी शील्ड दिया 16,490 डोज प्राप्त होई याने कोवी टीके दी दूजी डोज पहली डोज दे अठाई दिन बाद लगेगी उना अगे दस्या क दिखो जी कल सानू चंडिगर तो में इन स्टोर तों 16,490 डोज जडियां मिल गई है जडियां साड़ी में इन स्टोर चाह गई है ते आज जसी जड़े साड़े तेन जगा कल नो शुरू करना है वैक्सिनेशन उना विच दिस्टिक हॉस्पिटल जिलंदर बस्ती गुजा देश विच कोरोना तो ठीक होन दी दर विच लगातार सुधार जा रही है कोविड महामारी नान ने जठन लई पारत तेजी ना लगे बाद रहाए होन तक देश विच एक कोरोड एक लख बाट हजार तो ज्यादा मरीज कोरोना तो ठीक होन दी दर 96.95 पीस ते पहुच गई है रोजाना कोरोना दे नमे मामलियां दी संख्या विच लगातार वी हजार तो कट दर्ज कीती जा रही है कोरोना दी पुष्टी वाले कुल मामलियां दी संख्या दा दो इशारिया सिफर दो फीसद बन दाए केंद्री सेत्मद्राला अनुसार कोरोना तो ठीक होन वाले लोकां दी संख्या विच वादे नाल मौत दर विच गिराबटाई है जो इस समय एक इशारिया चार-चार फीसद दर्ज कीती गई है देश पर विच पिछले चोवी गांटें दोरान कोरोना वाइरस कारान एक सो इक अनमे लोकां दियां जानना गई है पार्थी फॉजवलनों आज आपना तेहत्रमा सैना देवस मनाया गया पारत दे अंतिम ब्रिटिश कमांडर इन चीफ जनर्नल फ्रांसिस बुचर तो उननी सो उननजा वे चो समय दे लेफटी नेट जनर्नल केम करिया पाने पार्थी सैना दे कमांडर इन चीफ दे रूप विच कार्ज पार संबालन दी याद विच हर वरे 15 जनर्री नू सैना दे वस मनाया जान दाए पार्थी फौज दे शहीदानु शर्दांजली देनली आजनमी दिली दी कौमी जंगी यादगार विचे एक समागम कीता गया इस समागम दोरां चीफ आफ दे डिफेंस टाफ जनर्रल बेपिन रावत अते तिना से नामा दे मुखियां जनर्रल एम वीरानु याद कर रहे हैं जनने देश दी सेवा कर दे हैं अपनिया जाना निच्छावर कर देती हैं सन देश हमेशा सासी अते वचनबद सैन का आते उना दे परिवारादारी नी रहेगा प्रदानमंतरी नरेंदर मोदी ने इस मौके पार्थी सैना दी शलागा कर दे हैं स पार्ती फॉज दे मुखी जनरल एमम नर्वणे ने केहाए के चीनी फॉज गानल गलवान काटी वेच संगर्ष दोरान शहीद होएवी पार्ती सेनका दा बलिदान अजाई नहीं जावेगा। आज नमीदली वेच तेहत्र में फॉज दिवस मौके प्रेड दोरान अपने संबोधन वेच जनरल नर्वणे ने गलवान काटी दे शहीदानों निगी अश्रदा जलियां पेंट की तियां। आज मुखी ने कहा के पार्ती फोज ने पिछले एक साल दोरान दो सो अतवादियां दा खात्मा कीता। उना कहा के पाकिस्तान दे कबजे वाले कश्मीर विच अजे वी कोई 400 अतवादी ट्रेनिंग कैंप पांचों पारदी सीमा अंदर कोसपैट करन दी फिराक विच ने। उना कहा के पिछली वार कंट्रोल रेखा ते गोली बंदी दी उलंगनादियां कठनामा विच चाली फीसद वदा होया। पिछली साल तक्रीबन 600 अतवादियों ने सरेंडर किया और साथ ही काफी मातरा में हत्यार भी बरामद किये गए। अंतरिक सुरक्षा के लिए सेना की तेनाती में की गई गटोती सुदारते हलोतों का सबूत है। सेना और असाम राइफिल्स राज्य सरकारों के साथ सन्युक रूप से देश की एक्टीस पॉलिसी को अकार दे रही है। पंजमी वरेगंड मौके करवाया जा रहे है। प्रदान मांतरी नरेंदर मोदी वलों 16 जन्वरी 2016 विच स्टार्ट अप इंडिया स्कीम शुरू कीती गई सी। पलके हुन वाले स्टार्ट अप इंडिया अंतर राश्ट्री सिखर समेलन विच पच्ची तो वद मुलकां दे कोई 200 स्पीकर हिसा लेंगे। इस सिखर समेलन दा उद काटन केंदरी वन जते सन तामारे मंतरी प्यूश गोयल वलों कीता जावेगा। अस्ट्रेलिया दे ब्रिस बेन विच पारत अतर रिम्यान मौझूदा क्रिकेट टैस्ट लड़ी दे चौत थे अंतिम मैच विच आज अस्ट्रेलिया ने टास जित के पहला बलेवाजी दा फैसला की था। उस्टेलिया दी शुरुआत पामें बहुत चंगी नहीं रही। उस दे दो में सलामी बलेबाद 17 दोड़ा दे स्कोरते ही आउट हो गए सन। पर मांस लबुशग ने दे सैंक्डे दे बाद विच और वाले बलेबादा दी चंगी कार गुजारी सदका उसने पहले देंदा ख खातम होन तक पांच खिडारियां पिछे 274 दोड़ा बना लें असन। लबुशग ने 108 दोड़ा बनाके टी नट राजन हतो आउट होया। स्टीब स्मिथ नो 6 दोड़ा दे नीजी स्कोरते वाशिंटन सुंदर ने आउट की था मैथ्यू वेट दी विकट वी 15 दोड़ा दे स्कोरते नटरा जन ने लई। पहले दें दी खेड समाप्थ होन समय कैमरोन ग्रीन अठाई या ते कप्तान टिम पैन अठाथी जोड़ा बनाके क्रीज दे सी। चौथा टेस्ट मैच पारता थे ऐस्टेलिया दो माँ वास्ते ही काफी महतापूर ने होन तक दो में टीमा एक एक टेस्ट मैच जितके बराबरी थे चल रही हैं ने थे चौथा टेस्ट मैच लड़ी दे काबज होन ली फैसला कुन होवेगा। इंडोनेशिया विच बीते दिन आए पारी पुचाल विच मरनवालें दी संख्या पैंती हो गई है इस पुचाल विच साड़े छेसो व्यक्ती जख्मी वी होएने इंडोनेशिया दे सुलावेसी टापूते कल सुएरे छे शारिया दो दी ती बरतावाले शक्ती शाली इस दिन आली साड़ा खबरान दा एब लिटन समाप तुन दाए इजाज़त देओ नमस्कार